बिग बॉस ग्यारा का जल्दी टीवी पर आगाज होने वाला है हमेशा की तरह इस बार भी शो के कंटेक्स्टेंड को लेकर दर्शकों में दिल्चस्पी बनी हुई है टीवी के गल्यारों में अफवा गर्म है कि शो में थंगा वली निकीतिन धीर हिस्टा लेने वाले हैं धीर धार्मी शो मह भारत में करन के रोल के लिए मशूर है लंबी कत काठी और हैंसम लुक वाले निकीतिन धीर बैसिर तो शाद्यसुदा है बावजूत इसके उनकी TRP TV और फिल्मों की दुनिया में जबरदस्त है उन्होंने TV के साथ साथ कई वॉलिवूड फिल्मों में भी काम किया है निकीतिन ने 2008 में आश्रतोष गोवार रिकर की फिल्म जोधा अक्वार में नेगेटिव किरदार से वॉलिवूड में एंटर की थी फिल्म में उनकी एक्टिंग को क्रिटिक्स ने काफी सराहा था इसके बाद तो जैसे उनकी जोली में विलेन के किरदारों की बाड़सी आ गई हो उन्होंने कॉमेडी फिल्म में रेडी, दबंग्टू और चेननेई एक्सप्रेंस में विलेन की भूमी का निभाई निकी तिन को इंडरेश्टी में असली पहचान रोहित शेटी की फिल्म चेननेई एक्सप्रेंस से मिली फिल्म में उनके किरदार ठंगावली को दर्शकों ने खुब पसंद किया शारुक खान और दीपी का पादुपोर्ण की ये फिल्म बॉक्स ओफिस पर सूपर हिट हुई थी निकी तिन धीर ने खत्रों के खिलाडी सीजन फाइब में हिस्सा लिया था वैशो जीत तो नहीं पाए लेकिन फाइनल त्री तक पहुँचने में काम्याब हुए थे उन्होंने शो में सभी कंटेश्टेंट को कड़े टकर दी थी इसके अलावा निकीतिन सीरियल नागाजुन एक योध्धा में भी काम कर चुके है निकीतिन ने शाल 12-14 में टीवी एक्ट्रेस क्रितिका सेंगर के से साधी की दोनों की जोड़ी बेहद ही खूपसुरत लगती है दोनों की लव इस्टोरी भी काफी रोमांचक है दरसल उन दिनों क्रितिका पंकर धीर की निदेशित डेवलुपलंग माई पादर गौड पादर की सूटिंग कर रही थी काम के सिलसले में क्रितिका अक्सर धीर हाउस जाया करते थी तभी उनकी निकीतिन से मुलाकात हुई धीरे धीरे दोनों में एक दूसरे के प्यार में पड़े और फिर शादी के सूत्र में बंद गए हरपल सची ख़बर के लिए आज हमें सस्क्राइब करें